नमस्कार, मैं कविता उनियाल, आप देख रहे हैं MEDIA TODAY TV. दिल्ली में मचे कत्लेआम को लेकर दुनिया भर के मुस्लिम देशों ने ऐतराज जताया है। मुस्लिम देशों के सबसे बड़े संगठन OIC ने दिल्ली में हुई हिंसा पर सख्त प्रतिक्रिया दी है। OIC ने अल्पसंख्यकों को निशाना बनाने का आरोप लगाते हुए हिंसा की निंदा की है। OIC क्या है ये हम आपको बताते हैं। तिरपन मुस्लिम देशों ने मिलकर एक संगठन बनाया जिसे OIC यानी Organization of Islamic Cooperation कहा जाता है। OIC ने ट्वीट करते हुए लिखा कि भारत में मुसलमानों के खिलाफ जो हालिया हिंसा में मौतें हुई हैं और मासूम लोग जख्मी हुए हैं, जो खतरे की घंटी है। दिल्ली में हुई हिंसा से मुस्लिमों की संपत्ति और मस्जिदों को नुकसान पहुंचाए जाने की हम कड़ी निंदा करते हैं। संगठन ने कहा कि इस घृणित कृत्यों से पीड़ित परिवारों के साथ हमारी संवेदनाएं हैं। OIC ने इंडियन मुस्लिम इन डेंजर का हैशटैग चलाते हुए भारतीय प्रशासन से मुसलमानों के खिलाफ हिंसा भड़काने और साजिश रचने वाले लोगों के खिलाफ सजा दिलाकर न्याय सुनिश्चित करने की मांग की है। OIC ने यह भी कहा कि भारतीय प्रशासन अपने मुस्लिम नागरिकों और देश भर में इस्लामिक पवित्र स्थलों की भी सुरक्षा करे। OIC के इन आरोपों पर विदेश मंत्रालय ने जवाब दिया है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रवीश कुमार ने कहा, संगठन का बयान तथ्यात्मक रूप से गलत, चुनिंदा और गुमराह करने वाला है। जमीनी तौर पर हालत सामान्य करने और विश्वास का माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है। हम ऐसे संगठनों से अपील करते हैं कि इस तरह के गैर जिम्मेदाराना बयान जारी ना करें। नागरिकता कानून पर भी OIC ने प्रतिक्रिया दी थी। OIC ने कहा था कि नागरिकता संशोधन कानून और अयोध्या में फैसले को लेकर वो चिंतित हैं। इससे पहले भी अमेरिकी आयोग और सांसदों ने भी दिल्ली में हुई हिंसा को लेकर चिंता जता चुके हैं। अमेरिकी आयोग ने कहा कि दिल्ली में अल्पसंख्यकों पर खतरनाक भीड़ की हिंसक रिपोर्ट से कमीशन चिंतित हैं और वह मोदी सरकार से अपील करते हैं कि भीड़ पर काबू करें और निशाना बनाए गए धार्मिक अल्पसंख्यक और अन्य की सुरक्षा सुनिश्चित हो। रवीश कुमार ने कहा कि इस्लामिक सहयोग संगठन ने अतीत में भी असंवेदनशील बयान दिए हैं और भारत के आंतरिक मामलों पर टिप्पणी करने की कोशिश की है। बता दें कि सऊदी के प्रभुत्व वाले इस्लामिक सहयोगी संगठन में पाकिस्तान समेत सत्तावन मुस्लिम बहुसंख्यक देश शामिल हैं। संगठन कश्मीर समेत तमाम मुद्दों पर पाकिस्तान को अपना समर्थन देता आ रहा है। वहीं अमेरिका में राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार बनी सैंडर्स ने दिल्ली हिंसा को लेकर बुधवार को ट्वीट किया और कहा कि ट्रंप का इस मुद्दे पर चुप्पी साधना मानव अधिकार मामलों में अमेरिकी नेतृत्व की असफलता को दिखाता है। अमेरिकी सांसद जेमी रस्किन ने कहा कि वे धार्मिक नफरत से फैली गई हिंसा को लेकर भयभीत हैं। उन्होंने कहा, उदार लोकतांत्रिक देशों को अपनी धार्मिक आज़ादी और विविधता की रक्षा करनी चाहिए और भेदभाव व कट्टरता से बचना चाहिए।